Hello friends, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया practice set जो आपके आने वाले एग्जाम में आपकी हेल्प कर सकता है और आपकी preparation को और भी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकता है। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। हमारा क्वेश्चन नंबर 51 से लेकर 55 तक जितने भी क्वेश्चन दिए होंगे वो fill in the blanks based होंगे। तो देखते हैं question number 1, those who count others help generally lose the game. इस सेंटेंस में आपको क्या भरना है? सेंटेंस में आपको करेक्ट प्रीपोजिशन भरनी है। दोबारा से क्वेश्चन देखिए, those who count others help generally lose the game. देखिए जो हमारी वर्ब काउंट दी है ना, काउंट के साथ प्रीपोजिशन ऑन आती है और काउंट ऑन का मीन्स यहाँ पर हो जाएगा डिपेंड ऑन। डिपेंड ऑन मतलब निर्भर होना। तो जहाँ पर भी आपको काउंट दिखाई दे उसके साथ जो प्रीपोजिशन लगेगी वो ऑन लगेगी और तब उसका मीन हो जाएगा डिपेंड ऑन, यानी कि निर्भर होना। तो जहाँ पर भी हमारा ऑन दिखाई दे आपको समझना होगा कि वो हमारा ऑप्शन राइट है। तो आप देख सकते हैं जो हमारा डी ऑप्शन दिया गया है उसमें ही प्रीपोजिशन ऑन दी गई है, इसलिए ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, he is running as if he mad. इसमें आपको क्या भरना है? करेक्ट वर्ब भरनी है। देख लेते हैं ऑप्शन, बीन, वर, वॉज या हैड बीन। आप दोबारा से क्वेश्चन को पढ़िए, he is running as if he. ध्यान दीजिए जब भी सेंटेंस में आपके एज इफ आए, एज इफ का मतलब होता है मानो, एज इफ या फिर एज दो, इन दोनों में से कुछ भी आएगा तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है, ध्यान ये देना है कि जो हमारा ये सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट के बाद जो भी वर्ब लिखी जाएगी वो पास्ट में होनी चाहिए, पास्ट में होनी चाहिए। दूसरी बात ये कि ये प्लूरल होनी चाहिए, बहुवचन होनी चाहिए। यानी आप ये ध्यान दीजिए जब भी हमारे सेंटेंस में एज इफ या एज दो आएगा तो उसके बाद जो वर्ब लगती है नॉर्मली वो वर्ब लगती है, वर्ब लगेगी। सब्जेक्ट यहाँ पर कोई भी हो, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, उसके साथ जो वर्ब लगेगी वो क्या लगेगी, वर्ब लगेगी। इसलिए जो हमारे ऑप्शन जिसमें भी वर्ड लिखा होगा वो राइट होगा। तो आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी में क्या लिखा है, वर्ड लिखा है, तो ये ऑप्शन हमारा क्या होगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, this brand of spectacles out of stock these days. इसमें भी हमें वर्ब भरनी है। ऑप्शन दिए गए हैं इज, आर, हैव बीन या फिर हैड बीन। तो अब आप देखिए कि हमारा सब्जेक्ट क्या दिया गया है, है ना। जब सब्जेक्ट हम देख लेंगे उसके अकॉर्डिंग ही हम क्या लगाएंगे, वर्ब लगाएंगे। तो हमारा सब्जेक्ट दिया गया है दिस ब्रांड। इसको आप ना देखिए, आइए आपको बहुवचन दिखाई देगा, लेकिन आप इसको देखिए क्या दिखाई दे रहा है, this brand. This brand singular है ना, दिस किसके लिए यूज़ होता है, सिंगुलर के लिए ना। तो हमारा दिस ब्रांड क्या है, सिंगुलर है। जब सिंगुलर हमारा सब्जेक्ट है तो इसके लिए वर्ब भी सिंगुलर लगनी चाहिए, यानी लिखा जाएगा this brand of spectacles is out of stock these days. इसलिए जो ए ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए question number 54, no sooner did he.
Open the telegram then he fell down unconscious. Verb दी गई है टोर्ड, टीयर, टॉर्न या टीयर्ड। देखिए जब भी हमारा नो सूनर डिड आएगा ना, नो सूनर डिड आएगा तो डिड के बाद जो वर्ब लगेगी वो हमेशा फर्स्ट फॉर्म लगेगी, फर्स्ट फॉर्म लगेगी। डिड के साथ जो वर्ब लगेगी वो कौन सी फॉर्म लगेगी, फर्स्ट फॉर्म यहाँ पे लिखी जाएगी। तो हम देख लेते हैं कौन से ऑप्शन में फर्स्ट फॉर्म दी गई है। तो देखिए टोर्ड, टीयर, टॉर्न और टीयर, तो इसमें आपकी जो फर्स्ट फॉर्म दी गई वो टीयर दी गई है, इसलिए जो हमारा बी ऑप्शन होगा वो राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Higher we go cooler it is, इसमें आपको आर्टिकल भरना है। पहला आपका ऑप्शन दिया गया है, पहले वाले ऑप्शन में कोई भी आर्टिकल, यहाँ पर कोई भी आर्टिकल नहीं लगेगा। दूसरे में लिखा है दा लगेगा। दूसरा ऑप्शन आपका दिया गया है दोनों में कोई आर्टिकल नहीं लगेंगे। आपका नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है दोनों में आर्टिकल दा लगेगा, पहले वाले में भी और दूसरे वाले में भी। और डी में दिखा है पहले वाले में दा आर्टिकल लगेगा और, और जो सेकंड है उसमें कोई भी आर्टिकल नहीं लगेगा। अब चलिए हम देखते हैं कि हमारा कौन सा जो ऑप्शन होगा वो राइट होगा। तो क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन दिया गया है higher we go cooler it is. ध्यान दीजिए जब भी कोई भी हमारा सेंटेंस लिखा होगा और उसका सब्जेक्ट जो होगा वो कंपेरेटिव डिग्री होगा। कंपेरेटिव डिग्री दिखाई दे रही है ना, हाई की कंपेरेटिव डिग्री होती है, हायर, हायर होगा यानी कि कंपेरेटिव डिग्री होगी। और हम चेक कर लेंगे कि जो हमारे दोनों सेंटेंस लिखे हैं दोनों सेंटेंस में हमारी कंपेरेटिव डिग्री सब्जेक्ट है कि नहीं है। यहाँ देख सकते हैं हायर आया, यहाँ पर भी डिग्री आई है, कूलर आया है ना। तो जब हमारी दोनों में कंपेरेटिव डिग्री लगी हुई है तो ध्यान देने वाली बात यह है कि दोनों सेंटेंस में हमारा आर्टिकल दा लगेगा, यानी पहले में भी हमारा यहाँ पे दा भरा जाएगा और दूसरे में भी क्या फिल किया जाएगा, दा लिखा जाएगा। The higher we go the cooler it is का रूल ये है कि अगर कोई भी सेंटेंसेस दोनों तरफ के जो सब्जेक्ट होंगे वो कंपेरेटिव डिग्री होंगे तो दोनों से पहले आर्टिकल दा लगता है, इसलिए जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो राइट हो जाएगा क्योंकि इसमें ही दोनों में दा और दा लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 56 से लेकर 58 तक जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं वो अपोजिट वर्ड हैं, यानी आपको अपोजिट वर्ड क्या करना है, ढूंढना है। 56 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, लिखा है इनएविटेबल। इनएविटेबल मतलब होता है अटल, निश्चित। इसका क्या ढूंढना है आपको, अपोजिट ढूंढना है। लिखा है अनअवॉइडेबल, यानी कि इसका भी अटल हो जाएगा। ईटेबल, ईटेबल मतलब होता है खाने योग्य। अनसर्टन मीन्स क्या होता है, अनिश्चित होता है। तो आप देख लीजिए अनिश्चित जो हमारा लिखा हुआ है यानी जो अनसर्टन लिखा है यही हमारा राइट वर्ड होगा, क्योंकि हमें क्या पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है अपोजिट वर्ड। और इनएविटेबल मीन्स होता है निश्चित, अटल, और इसका अपोजिट हो जाएगा अनसर्टन यानी कि अनिश्चित। समिट मतलब होता है चोटी।
अगला एडवांस। एडवांस मतलब आगे होता है, इसका अपोजिट क्या होगा? फॉलो। फॉलो मीन्स होता है अनुसरण करना। दूसरा दिया गया सबमिट। सबमिट मीन्स होता है जमा करना। तीसरा लिखा है डिस्पर्स। डिस्पर्स मतलब होता है तितिर बितिर होना, बिखर जाना। और चौथा दिया गया रिट्रीट। रिट्रीट मतलब होता है पीछे होना। तो आपको बताया एडवांस मतलब आगे होना, आगे बढ़ना, और इसका अपोजिट हो जाएगा रिट्रेट। नेक्स्ट इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट का मीन्स होता है दिवालिया, यानी जिसके पास कुछ भी पैसे ना हो। तो इसका हमें क्या ढूंढना है? इसका ढूंढना है अपोजिट वर्ड। चलिए देखते हैं। पहला लिखा है बैंकरप्ट। बैंकरप्ट का मीन्स भी होता है दिवालिया, ये सिनोनिम हो जाएगा इंसॉल्वेंट का। दूसरा है वेल्दी। वेल्दी का मीन्स क्या होता है? धनवान होता है, धनी होता है। इसका मतलब ये वेल्दी जो है वो इंसॉल्वेंट या बैंकरप्ट का क्या है? अपोजिट वर्ड है। अनफैमिलियर मतलब होता है अपरिचित और स्टेन मतलब होता है दाग या धब्बा। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 से लेकर 61 तक जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं उसमें क्या करना है आपको? सिमिलर वर्ड ढूंढने हैं, यानी कि आपको सिनोनिम ढूंढने हैं। पहला लिखा है इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल मतलब होता है अविश्वसनीय, अतुलनीय, इसका आपको सिनोनिम ढूंढना है। ऑप्शन दिए गए हैं इंटरेस्टिंग। इंटरेस्टिंग का मीन्स होता है रुचिकर। दूसरा है मैग्निफिशिएंट। मैग्निफिशिएंट मतलब होता है शानदार। तीसरा लिखा है डिस्गस्टिंग। डिस्गस्टिंग मीन्स होता है घिनौना, घृणित। और चौथा लिखा हुआ है अनबिलीवेबल, यानी अविश्वसनीय। तो हमारा जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, क्योंकि इनक्रेडिबल मीन्स भी होता है अविश्वसनीय। अगला डास्टर्ड। डास्टर्ड मतलब होता है कायर। तो चलिए देखते हैं इसके हमारे सिनोनिम क्या हो सकते हैं। पहला लिखा है डेस्टिट्यूट। डेस्टिट्यूट मीन्स होता है बेघर, बेसहारा। एड्रॉइट लिखा है दूसरा। एड्रॉइट का मीन्स होता है स्किलफुल, यानी कि निपुण। तीसरा लिखा है ब्रेव। ब्रेव का मीन्स होता है बहादुर। और चौथा लिखा है कावर्ड। कावर्ड मतलब होता है कायर। अभी आपको बताया है कि जो डास्टर्ड लिखा है, डास्टर्ड का मीन्स भी क्या होता है? कायर होता है। इसलिए जो कावर्ड ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है डोसाइल। डोसाइल का मीन्स होता है विनम्र, और इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। पहला लिखा है जेंटल। जेंटल मतलब भी सज्जन या विनम्र हो जाएगा, यानी यही ऑप्शन हमारा राइट होगा। लेकिन इसके साथ ही साथ नीचे जो वर्ड दिए गए हैं उनकी भी मीनिंग हम एक बार चेक कर लेते हैं। स्टूपिड दिया है, स्टूपिड मीन्स होता है मूर्ख। स्टबॉर्न मतलब होता है जिद्दी, और लेजिटिमेट मतलब होता है वैध, कानूनी। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 से लेकर 64 तक जितने भी आपको क्वेश्चन दिए गए हैं वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बेस्ड हैं। आपको राइट ऑप्शन चूज करने हैं। पहला लिखा है 62 question, a speech made without preparation, यानी बिना तैयारी के दिया गया भाषण, तो उसे क्या बोलते हैं? प्रिपेयर्ड, डिबेट, एक्सटेम्परी या फिर फ्रेटरी साइट। तो जो बिना तैयारी के दिया गया भाषण है उसे बोलते हैं एक्सटेम्परी, यानी जो हमारा सी ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट देखते हैं Question number sixty three, a cure for all disease, यानी सभी बीमारियों की, की दवा, इलाज। इसके लिए वो जो वर्ड यूज़ होता है वो यूज़ होता है पेनासिया, इसलिए जो हमारा बी ऑप्शन है वो क्या है, बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट देखते हैं question number sixty four, one who eats everything is called, जो सब कुछ खाता है वो कहलाता है। ऑप्शन दिए गए हर्बीवोरस, हर्बीवोरस मतलब होता है शाकाहारी। दूसरा लिखा है ग्रिगारियस, ग्रिगारियस वे लोग होते हैं जो झुंड में रहना पसंद करते हैं। तीसरा है क्रेडुलस, क्रेडुलस मतलब होता है भरोसेमंद। और चौथा दिया है ओमनीवोरस, ओमनीवोरस का मीन्स होता है सर्वाहारी, यानी जो सब कुछ खाता हो। इसलिए जो हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव से लेकर सिक्सटी नाइन तक जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं वो क्या हैं, एक्टिव पैसिव वॉइस बेस्ड हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखिए, लिखा है नॉवेल्स इंटरेस्ट मी। तो अब आप ये देखिए, देखिए एक्टिव से पैसिव बनाने में सबसे पहले हमें वर्ब देखनी चाहिए, है ना, कि हमारा जो सेंटेंस लिखा हुआ है वो कौन से टेंस में लिखा हुआ है, इसको हम वर्ब के ज़रिए पहचान सकते हैं। तो आपके सामने जो सेंटेंस लिखा हुआ है नॉवेल इंटरेस्ट मी, तो इसमें हमारी वर्ब क्या यूज़ हुई है, इंटरेस्ट यूज़ हुई है। इंटरेस्ट वर्ब की कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है। तो जब फर्स्ट फॉर्म है इसका मतलब जो हमारा सेंटेंस ये दिया गया है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में दिया गया है। यानी अगर आपको सेंटेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे तो आपको समझना चाहिए कि सेंटेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है। और पैसिव बनाने में वो जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है वो इस एम या आर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म में बदल जाएगी। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले सेंटेंस बनेगा कैसे। तो इस सेंटेंस को कुछ इस तरह से बनाया जाएगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, ऑब्जेक्ट उठाना है। ऑब्जेक्ट हमारे क्या लिखा है, मी। मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, होता है आई। क्योंकि हमारा सेंटेंस प्रेजेंट डेफिनेट टेंस में है इसलिए आई के साथ क्या लगेगा, एम लिखेगा। उसके बाद हम क्या लगाएंगे, जो हमारी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म लगाएंगे। तो लिख लेंगे इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड। आप ध्यान रखिए इंटरेस्ट के साथ जो हमारी प्रीपोजिशन होती है ना वो बाई नहीं लगती है, बल्कि इंटरेस्ट के साथ जो हमारी प्रीपोजिशन होती है वो इन लगती है, इन। ध्यान रखिए इंटरेस्ट अपने साथ कौन से प्रीपोजिशन लेगा, इन लेगा, इन। अब जो हमारा सब्जेक्ट है उसको लिख लेंगे इन नॉवेल्स, यानी जिस भी ऑप्शन में आपको ये लिखा दिखाई देगा वो ऑप्शन हमारा राइट होगा। I am interested in novels. तो देख लेते हैं कौन से ऑप्शन में लिखा हुआ है। पहला लिखा हुआ I am interested by novels, तो बोला आपको बाई नहीं लगता है तो ये रॉन्ग हो जाएगा। दूसरा लिखा है I am interested in novels, तो अभी आपको बताया कि जो हमारा इंटरेस्ट है वो अपने साथ प्रीपोजिशन इन लेता है, इसलिए ये ऑप्शन ही हमारा राइट होगा क्योंकि इसमें वर्ब भी प्रेजेंट इंडेफिनिट के अकॉर्डिंग लगी हुई है। नेक्स्ट देखते हैं question, question number sixty six, I saw him opening the box. तो अब इस सेंटेंस को हम कैसे बनाएंगे, देखिए जब इस तरह के आपको सेंटेंसेस दिखाई दे तो हम फर्स्ट वर्ब पे फोकस करेंगे।
फर्स्ट वर्ब कौन सी है? सौ है। सौ वर्ब की कौन सी फॉर्म है? सेकेंड फॉर्म है ना। अगर सेकेंड फॉर्म है इसका मतलब वो पास्ट इंडेफिनिट में सेंटेंस लिखा हुआ है, और पास्ट इंडेफिनिट में पैसिव बनाने में हम क्या करते हैं? वॉज या वर्ब के साथ थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो हमें बनाना कैसे है? ये सेंटेंस हमारा सब्जेक्ट से शुरू हुआ है, इसका मतलब हम ऑब्जेक्ट से बनाना शुरू करेंगे। तो सौ हमारी वर्ब है, उसके बाद ऑब्जेक्ट हमारा क्या लिखा है? हिम लिखा है, यानी सेंटेंस ये जो बनेगा वो ही से बनेगा। तो सबसे पहले हम लिख लेंगे ही। ही के साथ क्या लगता है? वॉज लगता है, तो हम लिखेंगे वॉज, ही वॉज। अब जो हमारी वर्ब है सौ, सौ की थर्ड फॉर्म लिखेंगे। सौ की थर्ड फॉर्म क्या होती है? सीन होती है, इसलिए हम लिख लेंगे सीन। सीन लिख लिया। अब हमें क्या करना है, जो हमारे एक्स्ट्रा वर्ड है वो लिखने हैं। ओपनिंग, ओपनिंग द बॉक्स। अब क्या बचा? खाली आई बचा ना, तो पहले बाई लगा लेंगे, फिर आई को चेंज कर देंगे मी में। यानी जिस भी ऑप्शन में आपको ये सेंटेंस लिखा दिखाई देगा वो राइट होगा। He was seen opening the box by me. तो चलिए देखते हैं, ही वॉज सीन बीन लिखा तो ये रॉन्ग हो गया बीन लिखा होने की वजह से। दूसरा the box was seen, the box से शुरू हुआ तो ये रॉन्ग हो गया क्योंकि किससे शुरू होना चाहिए? ही से शुरू होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, he was seen opening the box, तो ये ऑप्शन हमारा राइट है क्योंकि ये उसी फॉर्मूले से बना हुआ है जो भी आपको ऊपर बताया गया है। He was seen opening the box by me लिखना चाहते तो लिख लेते, लेकिन इसमें क्या किया गया, एजेंट को हटा दिया गया है, तो ये इस ये फिर भी ये राइट ही रहेगा। क्योंकि नीचे आप जो ऑप्शन देख लीजिए डी लिखा हुआ है, उसमें क्या लिखा है, सीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म कर दी गई है उसे, जबकि थर्ड फॉर्म तो ऑलरेडी लगी हुई थी ना, तो ये भी रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, द न्यूज़ प्लीज्ड हिम। तो अब ये इस सेंटेंस को कैसे बनाएंगे, सबसे पहले वर्ब देखेंगे, वर्ब कौन सी दिखाई दे रही है, सेकंड फॉर्म दिखाई दे रही है, यानी कि पास्ट इंडेफिनिट में है। पास्ट इंडेफिनिट में भी आपको ऊपर ही बताया गया, जब भी पास्ट इंडेफिनिट की वर्ब दिखाई देगी तो वॉज या वर्ड लगाएंगे। तो वॉज या वर्ड लगाने के लिए सबसे पहले हमें क्या लिखना पड़ेगा, सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट हमारा दिया गया है हिम, हिम चेंज हो जाता है ही में, और ही के साथ क्या लगता है, वॉज लगता है, ही वॉज। अब जो हमारी वर्ब लिखी है उसकी थर्ड फॉर्म लिखेंगे प्लीज्ड, और प्लीज्ड की थर्ड फॉर्म भी प्लीज्ड होती है। अब ये ध्यान रखिए, जिस तरह से भी आपको हमने ऊपर बताया कि इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के साथ में इन लगता है, ठीक उसी तरह प्लीज़ के साथ में विद लगता है। प्लीज्ड के साथ में जो हमारी प्रीपोजिशन लगती है वो विद लगती है, ना कि बाई, इसलिए हम लगा लेंगे विद। अब जो हमारा सब्जेक्ट है उसको नोट करेंगे, the news. He was pleased with the news. तो चलिए देख लेते हैं, he was pleased by the news, तो बताया गया बाई नहीं लगता है, विद लगता है। दूसरा लिखा he was pleased with the news, यानी ये ऑप्शन ही हमारा राइट होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं इसमें प्रीपोजिशन टू लिखी हुई है और इसमें जो चौथा वाला उसमें लिखा नन ऑफ द अबव, तो हमारा जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा, क्योंकि इसमें ही लिखा हुआ है he was pleased with the news. Next question देखते हैं, question number 68, everybody knows Gandhi ji. अब इस सेंटेंस पे फोकस करिए, वर्ब हमारी कौन सी लगी हुई है, नोज। नोज वर्ब की कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, यानी इज एम आर लिखा जाएगा। लिखा सबसे पहले ऑब्जेक्ट जाता है, ऑब्जेक्ट हमारा क्या लिखा है, गांधी जी, तो हम लिख लेंगे गांधी जी। अब गांधी जी हमारे सिंगुलर है ना, तो हम क्या लगाएंगे, इज लगा लेंगे।
Is. अब हमें क्या करना है, जो हमारी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म लगानी है। वर्ब हमारी नो है और नो की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, नोन हो जाएगा, नोन। अब ध्यान रखिए जिस तरह से अभी आपको ऊपर बताया गया कि इंटरेस्ट के साथ में इन और प्लेस के साथ में विद लगता है, ठीक उसी के उसी तरह से जो हमारा नो है ना, नो के साथ हमेशा टू लगती है प्रीपोजिशन, टू। अब जो हमारा सब्जेक्ट है उसको लिख लेंगे ऑब्जेक्ट बनाकर, यानी सेंटेंस बनेगा Gandhi ji is known to everybody. तो चलिए देखते हैं, गांधी जी वॉज आ गया तो ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि प्रेजेंट डेफिनेट का सेंटेंस था, गांधी जी वॉज ये भी रॉन्ग हो जाएगा। सी वाला लिखा Gandhi ji is known by everybody, known के साथ में बाई प्रीपोजिशन नहीं लगती बल्कि क्या लगती है, टू लगती है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। अगला लिखा है Gandhi ji is known to everybody, ये सेंटेंस हमारा बिल्कुल राइट है, करेक्ट प्रीपोजिशन लगी हुई है और करेक्ट वर्ब भी लगी हुई है। अगला देखते हैं question number sixty nine, she will help me. तो अब आप देखिए इसमें सेंटेंस में वर्ब हमारी क्या लिखी है, विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी हुई है, यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है। फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस को कैसे बनाएंगे, सबसे पहले लिखेंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट हमारे लिखा है मी, मी बदलेगा आई में, आई के साथ क्या लगता है, शैल लगता है ना, आई या वी के साथ क्या लगता है, शैल लगता है, शैल लगा लिया। अब ध्यान रखिए ये जो फ्यूचर इंडेफिनिट होता है उसमें हम क्या लगा देते हैं, बी लगा लेते हैं, यानी जो वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे उससे जस्ट पहले क्या लगाएंगे, बी लगाएंगे। अब जो हमारी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म लगाएंगे, वर्ब हमारी हेल्प है और हेल्प की थर्ड फॉर्म होती है helped, I shall be helped. अब लगाएंगे बाय और शी बदल जाएगा हर में। तो चलिए चेक करते हैं किस ऑप्शन में ये लिखा हुआ है। पहला ऑप्शन में क्या लिखा, I should लिखा है, तो ये ऐसे ही रॉन्ग हो गया, यानी होगा हमारा जो राइट आंसर वो होगा I shall be help by her. तो चलिए चेक करते हैं, I shall be नहीं लगा इसमें तो ये रॉन्ग हो गया। I shall be help by her ये सही है, क्यों, क्योंकि जो हमारा डी ऑप्शन है उसमें क्या लिखा, I shall be helping, तो ये रॉन्ग हो जाएगा। जो हमारा राइट ऑप्शन है वो कौन सा है, सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी से लेकर सेवेंटी सिक्स तक जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं ना उसमें कोई ना कोई एरर है, आपको उसे फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेवेंटी दिया गया है उसमें पूछा जा रहा है विच सेंटेंस इज करेक्ट, इस सेंटेंस में कौन सा सेंटेंस सही है। लिखा है he was astonished at his success, he was astonished in his success, he was astonished for his success, he was astonished of his success. इसमें भी क्या है आपका प्रीपोजिशन बेस्ड क्वेश्चन है ये। एस्टोनिश के साथ में कौन सी प्रीपोजिशन लगती है, एस्टोनिश के साथ में हमेशा जो प्रीपोजिशन लगती है वो एट लगती है, इसलिए जो हमारा राइट जो ऑप्शन हो जाएगा वो ए वाला है। यानी आपने सीखा कि एस्टोनिश के साथ में कौन सी प्रीपोजिशन लगेगी, एट लगेगी। इंटरेस्ट के साथ में कौन सी लगेगी, इन लगेगी। नो के साथ में कौन सी लगेगी, टू लगेगी। प्लीज के साथ में कौन सी लगेगी, विद लगेगी। आगे देखते हैं आगे लिखा हुआ है कि विच सेंटेंस इज करेक्ट, इसमें भी करेक्ट ऑप्शन पूछा जा रहा है। Geeta asked me where do you live, Geeta asked me where did I I live, Geeta asked me where I lived, Geeta asked me where I lived. तो चलिए देखते हैं कौन सा ऑप्शन हमारा राइट है। तो सबसे पहले आप देखिए सेंटेंस हमारा कॉम्प्लेक्स है, क्वेश्चन वर्ड बीच में आ रहा है, ध्यान दें। जब भी इस तरह के सेंटेंसेस होंगे तो जो क्वेश्चन वर्ड है ना, क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद हमारा क्या आएगा, सब्जेक्ट आना चाहिए। क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद क्या आना चाहिए, सब्जेक्ट आना चाहिए। सब्जेक्ट हमारा क्या, इसमें सब्जेक्ट आया नहीं आया, गलत हो गया ये। दूसरे ऑप्शन में सब्जेक्ट आया नहीं आया, ये भी रॉन्ग हो गया। तीसरा देखिए, she asked me where I lived, हाँ इसमें तो आया है, क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद सब्जेक्ट आ रहा है। तो अभी इतना से ही नहीं, हम चेक कर लेंगे सेंटेंस में हो सकता है कोई और भी एरर हो। उधर देख लीजिए, आस्क्ड टू नहीं होना चाहिए क्योंकि आस्क के बाद क्या लगता है, डायरेक्टली ऑब्जेक्ट आता है, टू कोई प्रीपोजिशन नहीं लगती है। तो ये वाला भी रॉन्ग हो गया क्योंकि आस्क अपने साथ यहाँ पर प्रीपोजिशन टू लगा लिए हुए जो कि नहीं लगती है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। चौथा देखते हैं, Geeta ask me where I lived, हाँ ये सही लिखा, देखिए आस्क के साथ कोई प्रीपोजिशन भी नहीं लगी, वेयर के बाद क्वेश्चन वर्ड आया है और सेंटेंस जो लिखा है वो असर्टिव बना हुआ था, इसलिए सेंटेंस जो हमारा डी वाला है वो बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट देखते हैं question number 72, the correct sentence is the bag together with the books are lost. The bag together with the books are lost. चलिए इसका रूल हम आपको पहले ही बता देते हैं। देखिए जब टुगेदर विद आता है सेंटेंस में ना, टुगेदर विद आता है तो ऐसे केसेस में होता यह है कि इसमें दो सब्जेक्ट आते हैं, द बैग और द बुक्स दिखाई दे रहे हैं। तो अभी करना ये है कि जो हमारा टुगेदर विद से पहले वाला सब्जेक्ट होता है ना, वर्ब हमेशा इसके अकॉर्डिंग लगनी चाहिए, यानी फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब लगेगी। और इसमें लगा क्या है, आर लगा है, किससे अकॉर्डिंग लगा है, बुक्स के अकॉर्डिंग लगा है, तो ये इस तरह से ये जो ऑप्शन हमारा है वो रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि हमारे अकॉर्डिंग जो राइट ऑप्शन होना चाहिए वो ये होना चाहिए, the the bag together with the books is lost. जो हमारा राइट ऑप्शन होगा उसमें आर के बजाय क्या आएगा, इज आएगा। तो चलिए चेक कर लेते हैं। बी वाले में देखिए आर आया तो ये ऐसे ही रॉन्ग हो गया है ना। सी वाले में देखिए इज़ आया, चेक कर लेते हैं, लेकिन ऐसे ही नहीं छोड़ देना है क्योंकि सी और डी दोनों में हमारा क्या आया है, इज़ आया है। तो ध्यान दीजिए कि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर ये है ना, तो इसके अकॉर्डिंग इज़ लिखा है, ये राइट लिखा है, लेकिन जी यहाँ तो सब्जेक्ट ही प्लूरल लिखा है, इसलिए इसके अकॉर्डिंग तो इज़ यहाँ पर आ ही नहीं सकता, इसलिए ये वाला भी रॉन्ग हो जाएगा। जो हमारा राइट ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। Unless he does not cut his expenses he will be bankrupt. इसमें भी आपको क्या देखना है, किस पार्ट में एरर है। अनलेस, अनलेस मतलब होता है जब तक ना, है ना। जब भी अनलेस आता है ना, अपने साथ में कभी नेगेटिव वर्ड नहीं लेगा, क्योंकि खुद ही नेगेटिव होता है ना अनलेस मतलब जब तक ना। तो जब अनलेस आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन इसी सेंटेंस में आपको क्या दिखाई दे रहा है, इसी पार्ट में आपको क्या दिखाई दे रहा है, डस नॉट दिखाई दे रहा है ना, तो यहाँ पर डस नॉट होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि सेंटेंस में हमारा पहले ही अनलेस लिखा हुआ है, इसलिए जो हमारा सेंटेंस में डस नॉट है वो रॉन्ग होगा, इसीलिए जो हमारा गलत और जो हमारा एरर पार्ट है वो कौन सा है, ए वाला है। नेक्स्ट देखते हैं question number 74।
The news of the train accident are shocking, इसमें भी आपके एरर किस पार्ट में है देख लीजिए दोबारा से। The news of the train accident are shocking, पूछा जा रहा है किस पार्ट में एरर है या फिर इसमें कोई भी एरर नहीं है। तो इसमें एरर है, क्या एरर है? सबसे पहले हम सब्जेक्ट की तरफ जाते हैं। सब्जेक्ट हमारे लिखा हुआ है द न्यूज़, सब्जेक्ट हमारे लिखा हुआ है the news. The news singular है या प्लूरल है? न्यूज़ हमेशा सिंगुलर होती है, न्यूज़ हमेशा सिंगुलर होती है, इसलिए इसके अकॉर्डिंग जो हमारी वर्ब लगनी चाहिए वो सिंगुलर लगी लगनी चाहिए। लेकिन इसमें वर्ब क्या लगी हुई है? इसमें जो वर्ब लगी हुई है वो प्लूरल लगी हुई है, देख लीजिए आर लगा हुआ है, तो यहाँ पर आर ना होकर होना क्या चाहिए, इज़ होना चाहिए। इसलिए जो हमारा एरर पार्ट है वो कौन सा है, सी वाला है। नेक्स्ट देखते हैं question number 75, I went there with a view to meet him, no error. आप बताइए सेंटेंस में क्या एरर है, ध्यान दीजिए। ये जो आ विद अ व्यू है ना, विद अ व्यू, जब भी ये आएगा ना तो अपने साथ हमेशा जीरंड लेता है। जीरंड का मतलब है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या लेगा, आई एन जी लेगा। विद अ व्यू अपने साथ क्या लेता है, जीरंड लेता है, यानी यहाँ पे टू मीट ना होकर होना चाहिए मीटिंग। इसलिए इसमें जो सी पार्ट है वो रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि विद अ व्यू के साथ हमेशा क्या आता है, जीरंड आता है, इसलिए यहाँ पर मीट ना होकर होना चाहिए मीटिंग। नेक्स्ट देखते हैं question number 76। Question number 76 है my son is desirous for joining the army, no error. इसमें क्या एरर है, इसमें प्रीपोजिशन से रिलेटेड एरर है। देखिए जो डिजायरस है ना, इसके साथ हमेशा जो प्रीपोजिशन लगती है वो ऑफ लगती है, इसलिए इस पार्ट जो हमारा बी वाला पार्ट है वो क्या हो जाएगा, वो रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर फॉर की जगह पर क्या आना चाहिए, ऑफ आना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की क्लास, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। इसका सेकंड पार्ट जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड किया जाएगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल से जुड़े रहिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you so much.